Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे Canada के साइबर डिफेंस एजेंसी ने अपने तरफ से एक ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी किया है, जिसमें उन्होंने कहा बहुत सारे कंट्रीज जिसमें India भी इंक्लूडेड है वो आगे जाके Canada के लिए एक थ्रेट बन गए हैं। कैसे? इन लोगों का कहना है कि हो सकता है कि India के गवर्नमेंट के तरफ से जो India के कोई हैकर टीम को हायर किया जाए या फिर India का कोई भी हैकर्स का जो टीम है वो टीम आगे जाके Canada के जो गवर्नमेंट के वेबसाइट से उसको हैक कर सकता है। ऑन the other side अगर देखा जाए ये वेबसाइट को कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय कर सकता है, जिससे Canada का जो काम काज है वो कम्प्लीटली इंटरप्ट हो जाएगा और आगे जाके Canada में एक बहुत ही मेजर प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। तो ऐसे ही एक आशंका Canada के तरफ से जारी किया गया है और हो सकता है कि Canada एज पर Canada कि India बहुत जल्दी ये सारा स्टेप ले। तो नो डाउट जब Canada के साइबर डिफेंस एजेंसी के द्वारा ऐसा स्टेटमेंट ऑफिशियली रिलीज किया गया है तो इसके रिलेटेड बहुत सारा क्वेश्चंस अराइज होता है। पहला, India क्यों Canada के लिए थ्रेट है या फिर India के हैकर क्यों Canada का जो वेबसाइट है, गवर्नमेंट का वेबसाइट उसमें अटैक करेगा, एग्जैक्टली इसके पीछे रीजन क्या है या फिर Canada का क्या सोच है। दूसरा, ये जो लिस्ट है, जैसे मैंने आपको कहा कि इस लिस्ट में और भी कंट्रीज का नाम है, तो एग्जैक्टली कौन-कौन सा कंट्रीज का नाम है और उन कंट्रीज के साथ India का नाम क्यों इन लोग ऐड किए हैं, इसके पीछे एग्जैक्ट रीजन क्या है। तीसरा, कुछ वीक पहले ही हम लोग देखे जो निज्जर का जो केस था, एग्जैक्टली निज्जर के ऊपर जो अटैक किया गया था, Canada ने बहुत टाइम से अपने तरफ से क्लेम कर रहा था कि भाई निज्जर के अटैक के पीछे इंडियन गवर्नमेंट का हाथ है, हम लोग के पास प्रूफ है। On the other side end में जाके हम लोग को ये देखने को मिला कि यूएस अपने तरफ से इसमें घुसा और यूएस ने क्लीन एंड क्लियर कर दिया कि भाई India जो है इनोसेंट है, निज्जर केस में ऐसा कोई प्रूफ Canada के पास नहीं है। इसके बाद बस लगभग कुछ वीक ही हुए हैं और उसके बाद Canada ने फिर से अपने तरफ से एक दूसरा प्लानिंग कर लिया और एक दूसरा इशू को रेज करके Canada अपने तरफ से फिर से India का नाम क्यों खराब करना चाह रहा है, एग्जैक्टली रीजन क्या है। और लास्ट जो क्वेश्चन है कि इन फ्यूचर जाके क्या होगा, हम लोग को जैसे पता ही है कि Canada और India का रिलेशन धीरे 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 डिटोरेट करे और अभी तो ऐसा हो गया कि Canada को डर लगने भी लगा। तो आगे जाके Canada और India का रिलेशन क्या होगा और इसके पीछे एग्जैक्टली क्या रीजन है, कौन कौन सा कंट्री हो सकता है कि ये रिलेशन खराब करने के पीछे जिम्मेदार है। तो चलिए सारा जो क्वेश्चंस का आंसर है सब एक एक करके क्लियर करने का कोशिश करते हैं। पहला जो क्वेश्चन है, Canada को India के तरफ से ये जो थ्रेट दिख रहा है, एग्जैक्टली India कंट्री बन गया जो Canada के लिए थ्रेट है। On the other side Canada को लग रहा है कि India के जो साइबर टीम है या फिर इंडियन गवर्नमेंट अपने तरफ से हो सकता है कि हैकर को हायर करे और Canada के जो वेबसाइट है, जो गवर्नमेंट वेबसाइट है, उस पर क्यों अटैक करेगा। एग्जैक्टली ये लगने के पीछे कारण क्या है। जैसे हम लोग को पता है कि India और Canada का जो रिलेशन है ये धीरे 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 डिटोरेट कर रहे हैं और ये शुरू हुआ था लास्ट एक दो साल पहले जब निज्जर का किलिंग हुआ था। उसके बाद से Canada ने अपने तरफ से India का नाम ले लिया, बोल दिया कि हाँ हम लोग के पास प्रूफ है, इंडियन गवर्नमेंट इसके पीछे जिम्मेदार है। On the other side Canada के जो मतलब ऑफिशियल्स थे वो लोग India में भी आए, वो लोग प्रेस में भी बोल दिया कि हम लोग जो है, हम लोग के तरफ से जो प्रूफ है वो हम लोग इंडियन गवर्नमेंट को सबमिट कर दिए हैं, जबकि वो प्रूफ जो है वो पब्लिक नहीं होता। ऑन द अदर साइड इसके बाद यूएस अपने तरफ से क्लीन एंड क्लियर इसमें घुसा और यूएस ने क्लीन एंड क्लियर बोल दिया Canada में ये सब जो चल रहा था एग्जैक्टली कोई प्रूफ नहीं है, जिसको लेके Canada में भी अगर देखा जाए जस्टिन ट्रूडो को बहुत कुछ झेलने को पड़ा और हर किसी के पास एग्जैक्टली जस्टिन ट्रूडो को यही जवाब देना पड़ा कि वो लोग कैसे विदाउट एनी प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स या फिर कोई प्रॉपर प्रूफ ऐसा India के अगेंस्ट में एक मतलब एलिगेशन जो है ये रेस कर सकता है। तो ये जो सिचुएशन था, ये सिचुएशन था पुराना। उसके बाद कुछ दिन Canada चुप था और फिर से Canada स्टार्ट हो गया और अभी Canada को लग रहा है कि भाई हम लोग इतना सिचुएशन ख़राब कर लिए है। ऑन द अदर साइड आज के डेट में अगर हम लोग देखें दुनिया में जो एडवांस टेक्नोलॉजी जिस जिस कंट्री के पास है उसमें one of the important country है India, नो डाउट ये सबको पता है। तो Canada को अभी डर सताने लगा है कि भाई Canada India में जो है इंडियन लोग तो भाई बहुत तेज़ है, क्योंकि यूएस जो ज़्यादातर जो हायर करता है टेक्नोलॉजी रिलेटेड स्किल्स में उसमें सबसे ज़्यादा होता है इंडियंस। तो नो डाउट India में जो, जो इंडियंस है वो लोग भी काफ़ी इंटेलिजेंट है, हो सकता है कि वो लोग बैठे और हम लोग का जो हैकिंग, हम लोग का जो वेबसाइट है, जो गवर्नमेंट वेबसाइट है वो सब कुछ हैक कर दे, आगे जाके हम लोग को और भी प्रॉब्लम झेलना पड़े। और ऑन द अदर साइड ये जो हैकिंग अगर होता है ऐसा कुछ, तो हैकिंग को तो ट्रैक करना इतना ईजी नहीं है और इतना इसको प्रूफ करना भी कोई इतना ईजी नहीं है कि भाई कौन सा कंट्री से हैक किया है, किसने हैक किया है, किसके बोलने पे हैक किया है। आगे जाके ये सब अगर कोई प्रूफ करने जाता है तो ये भी इतना इजी नहीं होता, क्योंकि ये सब ट्रैक करना इतना मतलब इजी बात नहीं है, हर कोई ये नहीं कर सकता। तो नो डाउट Canada को अभी यही डर सताने लगा है और यही डर के वजह से Canada बोल रहा है कि भाई India जो है हम लोग के लिए थ्रेट बन गया है। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए जब से निज्जर का केस सामने आया है, यूएस ने क्लीन एंड क्लियर बोल दिया, उसके बाद से India ऐसा कोई इंटरेस्ट नहीं ले रहा है। India अपने तरफ से कभी भी आगे जाके Canada के लिए कोई स्टेटमेंट नहीं देता अनटिल Canada कुछ गलत स्टेटमेंट देता है या फिर कुछ गलत आरोप लगा देता है। At that point of time India जाके अपने तरफ से फिर से ऑफिशियल स्टेटमेंट आता है कि भाई ये ऐसा है, अगर आप जैसे कि India के ऊपर जब एलिगेशन लगा था at that point of time Indian government अपने तरफ से क्लीन एंड क्लियर बोल दिया था अगर आप एलिगेशन लगा रहे हो तो भाई प्रूफ दिखाओ, उसके बाद हम लोग बात करेंगे। मगर Canada के गवर्नमेंट आज के डेट में भी अगर देखा जाए ये कम्प्लीटली एक फेक प्रोपोगंडा रन कर रहा था जो सबके सामने आ गया था। और प्रेजेंटली जब उन लोगों को दूसरा कुछ नहीं मिला तभी जाके Canada ने अपने तरफ से ये स्टेप लिया कि भाई India के जो हैकर्स है वो लोग हम लोगों का वेबसाइट हैक कर सकता है। ऐसा नहीं है कि हैक कर लिया, हैक कर सकता है।
तो ये सब सुन के आप पूछ ही सकते हैं कि भैया Canada के पास ये सब आइडिया आता कहाँ से? एग्जैक्टली Canada के पास ये आइडिया कैसे आया? ये एग्जैक्टली पास्ट एक इंसिडेंट था। एक टाइम में India में बैठे कुछ हैकर्स अपने तरफ से एक टीम बनाया और वो टीम जाके Canada का कुछ वेबसाइट्स को हैक कर दिया। मगर ये जो हैकर्स थे ये इंडियन गवर्नमेंट के साथ नहीं थे, इंडियन गवर्नमेंट इन लोगों को हायर नहीं किया था। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए इंडियन गवर्नमेंट के साथ इन लोगों का कुछ कनेक्शन नहीं था। इसके वजह से Canada ने सोचा कि भाई पुराना हिस्ट्री जो है उसको एक बार देखते हैं India के साथ हम लोग का क्या क्या पंगा है और एक एक करके इशू जो है हम लोग रेस करते हैं। निज्जर का इशू में हम लोग कुछ नहीं कर पाए, तो अभी तो दूसरा कुछ तो हम लोग को करना होगा ना। तो पुराना जो इशू था उसको फिर से ये लोग कम्प्लीटली अलग से मतलब नया तरह से पैक किया और अपने तरफ से अपने गवर्नमेंट ऑफिशियल को बैठा के ये सारा स्टेटमेंट जो है ये रिलीज कर दिया India के अगेंस्ट में। सिर्फ India के अगेंस्ट में नहीं, डिफरेंट और भी कंट्रीज है इसमें। तो अब आते हैं हम लोग का दूसरा क्वेश्चन पे, एग्जैक्टली कौन कौन सा कंट्री के अगेंस्ट में Canada ने अपने तरफ से ये, ये सब थ्रेट बोला है या फिर कौन कौन कंट्री को Canada ने अपने तरफ से थ्रेट डिटेक्ट किया है Canada के लिए और क्यों किया है। अगर देखा जाए Canada ने अपने तरफ से जो एंटी वेस्ट कंट्री है उन लोगों को थ्रेट बोला है। फॉर एग्जांपल हम लोग रशिया को ले ले, चाइना को ले ले, ईरान को ले ले, नॉर्थ कोरिया को ले ले, और इसके साथ अभी लोगों ने ऐड किया है India को। मतलब जस्टिन ट्रूडो के लिए प्रेजेंटली India ये सारे कंट्रीज के साथ यूनाइटेड है और एक ही सेम कैटेगरी में पड़ता है। इसके वजह से ही ये लोग India को भी एज ए थ्रेट अपने तरफ से बोला है। तो आप ये सुन के बोल ही सकते हैं कि भैया ये सारा जो कंट्रीज है ये कैसे, मतलब हो सकता है कि भाई यूएस के साथ इन लोगों का प्रॉब्लम है, मगर India के साथ तो यूएस का उतना भी प्रॉब्लम नहीं है। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए आज से दो साल पहले भी हम लोग के साथ Canada का कुछ उतना प्रॉब्लम नहीं था। India के तरफ से एक ह्यूज अमाउंट ऑफ स्टूडेंट्स जो है जो हायर स्टडीज़ के लिए वो Canada जाते थे, जिसके वजह से Canada का जो इकोनॉमी है उसमें बहुत सारा सपोर्ट मिलता था। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए पंजाब से तो एक ह्यूज अमाउंट ऑफ जो पंजाबीज है वो लोग Canada में ऑलरेडी चल गए हैं, वहाँ रह रहे हैं। तो इसको लेके तो बहुत सारा मतलब खालिस्तान इशू जो है वो तो अलग ही है। तो अचानक से क्या हुआ जो इन सारे कंट्रीज के साथ India को ऐड कर दिया गया। तो नो डाउट आज के डेट में अगर हम लोग वेस्ट को देखें, वेस्ट का जो दुश्मन है उसमें सबसे ऊपर में है आपका चाइना, रशिया और ईरान, जिसके साथ ईरान के साथ तो ऑलरेडी अभी इसराइल लड़ रहा है, मतलब ई एम आई में उन लोगों का जो वार है चल रहा है, कभी ये मार रहा है कभी वो मार रहा है, ऐसे ही चल रहा है। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए चाइना के साथ जो है एग्जैक्टली ये कोल्ड वार है। रशिया के साथ तो रशिया के ऊपर जितना सैंक्शंस हो सकता था वेस्ट ने डाल दिया। उसके अलावा भी रशिया का जो गोल्ड था बैंक ऑफ इंग्लैंड में या फिर जो भी यूरोपियन कंट्रीज में रशिया गोल्ड रखा था उसको कम्प्लीटली लोग हड़प लिए। उस वही पैसा ही लोग दे रहा है कि रशिया के जो दुश्मन है यूक्रेन को बोल रहा है कि जाओ भाई रशिया का पैसा से ही रशिया से लड़ो। आगे जाके यूक्रेन लड़ रहा है और हो सकता है कि आगे जाके लोग बोले कि भाई वही पैसा जो है हम लोग कम्प्लीटली यूक्रेन में इन्वेस्ट करेंगे यूक्रेन को रिबिल्ड करने के लिए।
तो नो डाउट अगर देखा जाए वेस्ट जो भी कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि सारा कुछ न्यूट्रली अगर देखा जाए तो सही है। आज के डेट में वेस्ट अपने तरफ से अपने दुश्मनों के लिए एक वर्ड बहुत ही यूज़ कर रहा है जिसको कहा जाता है CRINK, C R I N K, China, Russia, Iran, North Korea. और एग्जैक्टली अगर देखा जाए प्रेजेंटली Canada का जो मतलब स्टेप्स है, Canada उसके साथ India को भी ऐड करके दुनिया को ऐसा एक रिप्रेजेंट करना चाहता है। India का जो न्यूट्रल पोजीशन है वो न्यूट्रल पोजीशन को हटा के वो अपने तरफ से एग्जैक्टली दिखाना चाहता है कि भाई ये जो क्रिंक है इसमें एक आई भी ऐड होगा और इस बार जो आई होगा वो है India. प्रेजेंटली हम लोग को जैसे पता है दुनिया एग्जैक्टली तीन पार्ट में डिवाइड है। फर्स्ट ऑफ ऑल जो है वेस्ट, जो सबके ऊपर छड़ी घुमाएगा, हर टाइम सब कुछ करेगा। सेकंड में जो है एग्जैक्टली ये जो क्रिंक बोल रहा है जिसमें चाइना है, रशिया है, ईरान है, साथ ही साथ नॉर्थ कोरिया भी है। On the other side third जो पार्ट है उसमें है आपका न्यूट्रल, मतलब जो कंट्री अपना नेशनल इंटरेस्ट से ही अपना काम रखते हैं, जिसमें सबसे ऊपर है India. अब ये जो थर्ड पार्ट है इसमें बहुत सारा कंट्रीज है जिन लोगों को कुछ नहीं आता है कि भाई रशिया क्या कर रहा है, चाइना क्या कर रहा है, या फिर यूएस क्या कर रहा है, वेस्ट क्या कर रहा है, वो लोग सुनते हैं और उन लोगों का जो काम है वो लोग अपने काम में बिजी रहते हैं। ऑन the other side अगर कभी नेशनल इंटरेस्ट का बात होता है at that point of time वो लोग आते हैं, आगे जाके उन लोग बात करते हैं। तो ये जो सेगमेंट है इस सेगमेंट में बहुत सारे ऐसे कंट्रीज है जिन लोगों का जीडीपी कम है या फिर जो कंट्री है थोड़ा सा गरीब है। अमोंग दिस कंट्रीज जिस कंट्री के पास कोई नेचुरल रिसोर्सेस नहीं है at that point of time दुनिया का कोई भी कंट्री उन लोगों को ज़्यादा एंटरटेन नहीं करता। ये फैक्ट है, आपको शायद खराब लगे मगर ये फैक्ट है। अगर आपके पास पैसा है तो सही है, अगर आपके पास नेचुरल रिसोर्सेस है तब सही है, तब आपके कंट्री को हम लोग एंटरटेन करेंगे। या फिर अगर आपका कंट्री में कोई एक ऐसा लोकेशन है जो जियोपॉलिटिकली बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तब जाके आपके कंट्री को इंपॉर्टेंस मिलेगा, अदरवाइज दूसरा कंट्री आप लोग को उतना भाव नहीं देगा। और देखा जाए अगर ये सेगमेंट में सबसे ऊपर में कोई कंट्री है वो है India, क्योंकि India के इकोनॉमी जो है वो ग्रो कर रहे हैं, साथ ही साथ India का जो मतलब मार्केट है ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए India के जिस लेवल पे India टेक्नोलॉजी में आगे बढ़ रहे हैं, तो ये सारा रीजन है जिसके वजह से ये जो थर्ड सेगमेंट है, थर्ड सेगमेंट में सबसे ऊपर है India. मगर एक चीज़ India का कॉमन है, India पहले भी अपना नेशनल इंटरेस्ट से ज़्यादा इंटरेस्टेड था और आज के डेट में भी India अपना जो नेशनल इंटरेस्ट है उसको मेंटेन करते हुए डिफरेंट कंट्रीज में जो रिलेशन है वो बैलेंस करता है। मगर Canada का अभी शौक चढ़ा है कि भाई हम लोग जो है, हम लोग India का ये जो न्यूट्रल पोजीशन है ये बहुत ही हम लोग को खटक रहा है, क्योंकि ये न्यूट्रल पोजीशन के वजह से India बेनिफिट जो है वेस्टर्न कंट्रीज से भी India को बेनिफिट मिल रहा है, ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए जो क्रिंक है वहाँ से भी India को बेनिफिट मिल रहा है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग ब्रिक्स में देखें, वहाँ भी हम लोग के पीएम को जिस लेवल पे मतलब रिस्पेक्ट मिला या फिर जो भी एग्रीमेंट हुआ ये सब कुछ। On the other side G seven summit जिसमें अभी तक India को हर बार as a special guest invitation मिलता था, India जाता था और India अपने तरफ से भी अपना स्पीच रखता था। तो ये जो चीज़ है ये Canada को खटक रहा है। हो सकता है कि ये जो चीज़ है एग्जैक्टली ये यूएस को खटक रहा है, जिसके वजह से यूएस अपने तरफ से कुछ नहीं बोलेगा। यूएस चाहता है कि भाई ये चीज़ को हम लोग रेस करते, ऑन द अदर साइड ये रेस करने के लिए हम लोग Canada को यूज़ करेंगे।
और ट्रूडो इसके वजह से ही बार बार कुछ दिन बाद बार कुछ ना कुछ एक कैंपेन रन करते हैं अगेंस्ट India. एक बार हो गया आपका निज्जर का अटैक, जिसमें ट्रूडो बहुत ही पैट्रियट होकर बोला कि हम लोग का कंट्री का अगर कोई सिटीजन के ऊपर कुछ होता है at that point of time we will take care. On the other side आपके कंट्री में ही आप लोग बस सिर्फ बोल देते हो कि भाई हम लोग का कंट्री में तो कोई भी डेमोक्रेटिक कंट्री है, कोई कुछ भी बोल सकता है, और वहाँ बैठे आपका पन्नू जो है दिन रात India को तोड़ने का बात करता है और आप कुछ नहीं करते हो, क्योंकि आपको पॉलिटिकली सपोर्ट अभी तक मिला हुआ था जो अभी नहीं है। तो जो भी हो, ये है कम्प्लीटली एक side. On the other side अगर हम लोग देखें इसके अलावा भी, तो अभी जो Canada है, Canada अपने तरफ से चाहता है कि भाई ये जो India का न्यूट्रल पोजीशन है इसको रिमूव करके India को ऊपर एक टैग लगा देते हैं। ये एंटी वेस्ट टैग जो है हम लोग लगा देते हैं at that point of time. India का ये न्यूट्रल पोजीशन की वजह से जो बेनिफिट India को मिल रहा है वो बेनिफिट India को आगे जाकर नहीं मिलने वाला है। तो नो डाउट ट्रूडो जो है वो अपने तरफ से यही कोशिश कर रहा है और इसके वजह से एक इशू लाता है, उसको कुछ दिन कैंपेन जो है वो रन होता है, उसके बाद जब वो इशू कम्प्लीटली मुंह के बल गिर जाता है फिर दूसरा इशू और रेस कर देता है, और ये जो सेकेंड इशू <laughs> लाया है ये इसी का एक पार्ट है। तो अब आते हैं हम लोग का फोर्थ क्वेश्चन पे, एग्जैक्टली फ्यूचर क्या है, India Canada का रिलेशन जिस लेवल पे चल रहा है आगे जाके क्या होगा। जैसे कि हम लोग को पता है Canada में 2025 में इलेक्शन होने वाला है और इस बार जो हालत है ट्रूडो फिर से वापस नहीं आएगा। अब ओपोनेंट अगर जीतता है या फिर ट्रूडो के पार्टी से अगर कोई जीतता है at that point of time, मुझे नहीं लगता कि ट्रूडो को फिर से आगे चांस मिल जाएगा कि वो फिर से Canada में अपना राज कर पाए। तो जिसके वजह से अगर Canada में जब गवर्नमेंट चेंज होगा तब one of the major changes आ सकता है India और Canada का रिलेशन जिस साइड्स पे जा रहा है, हो सकता है कि ये चेंज हो जाए। अगर ये नहीं होता है on the other side Canada अपने तरफ से ये India का जो न्यूट्रल पोजीशन है उसमें India को हटा के क्रिंकी कन्वर्ट करने का कोशिश करता है, तो नो डाउट India अपने तरफ से हर बार स्टैंड लेगा और इसके अगेंस्ट में India अपने आप को हर दुनिया के सामने लाएगा। एक मेजर फैक्टर है, जो मेजर फैक्टर है वो है इंडियन इकोनॉमी जो ग्रो कर रहा है, जिसके वजह से Canada उस लेवल पे परफॉर्म नहीं करेगा। एक और फैक्टर है वो है यूएस का सपोर्ट। अगर यूएस का सपोर्ट जो है, यूएस का जैसे हम लोग को पता है कि यूएस में अभी इलेक्शन चल रहा है, यूएस में अगर ट्रंप आ जाता है तो मुझे नहीं लगता कि ट्रंप जो है वो ट्रूडो को ये सब करने देगा। ट्रंप बोलेगा कि भाई रिलेशन ख़राब नहीं करना है, हम लोग रशिया के साथ भी रिलेशन अच्छा करने के लिए कोशिश कर रहे हैं, तुम बैठे बैठे घर में ये जी सेवन कंट्री होके ऑफिशियल कुछ भी स्टेटमेंट दे देते हो वर्ल्ड का जो इतना बड़ा इकोनॉमी है उसके अगेंस्ट में, ये सब बंद करो, तुम्हारा तो ऐसे ही ख़त्म हो गया है टर्म, तुम अपना फिर से इलेक्शन होगा उसमें ध्यान दो और ये सब बंद करो। अब इलेक्शन का रिजल्ट जब आएगा यूएस का तब हम लोग को पता चल जाएगा कि इलेक्शन के बाद जो नेक्स्ट गवर्नमेंट फॉर्म होता है at that point of time उसका क्या रवैया रहता है Canada के तरफ, और उस अनुसार ऑब्वियसली Canada जो है India के साथ रिलेशन मेंटेन करेगा या नहीं करेगा। इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें ट्रूडो अगर आगे तो चांसेस नहीं है आने का, अगर ट्रूडो फिर से आता है at that point of time Trudeau का क्या पोजीशन होगा वो भी मैटर करता है। इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें एक और फैक्टर है, वो फैक्टर है आपका India का प्रेजेंट जो दुनिया भर में अपना जैसे India ग्रो कर रहा है।
हम लोग को पता है कि जी सेवन आज के डेट में वेस्ट के लिए one of the most important है। प्रेजेंटली हम लोग देखते हैं कि भाई जी सेवन वर्सेस ब्रिक्स हर कोई कंपेयर कर रहा है। अगर जी सेवन इतना सक्सेसफुल नहीं रहा या फिर ट्रूडो चाहता है कि भाई जी सेवन में India नहीं आए इसलिए हम लोग रिलेशन खराब करते हैं, हम लोग इन्विटेशन भी नहीं भेजेंगे, और हो सकता है कि इन्विटेशन भेजने के बाद भी India ना आ जाए, क्योंकि जी सेवन के जो कंट्रीज है उनके साथ India का जो रिलेशन है, एक अच्छा रिलेशन है, वो रिलेशन में हम लोग एक दरार जो है वो पैदा करेंगे। यही सोच के Canada अपने तरफ से ये सारा कुछ कर रहा है। और हो सकता है कि आगे जाके India क्या स्टैंड लेगा, जी सेवन में जाएगा या नहीं, या फिर ट्रूडो क्या स्टैंड लेगा, ट्रूडो इनविटेशन भेजेगा या नहीं। मुझे नहीं लगता कि ट्रूडो के पास इतना हिम्मत है कि वो India को इनविटेशन ना भेजे। India को वो ऑब्वियसली इनविटेशन भेजेगा। हो सकता है कि India के तरफ से हमारे जो पीएम है वो ना जाए, बिकॉज Canada का ये सब जो अभी जो कर रहा है ये सब, इसके वजह से ऑन द अदर साइड कोई और जाए, या फिर India अपने तरफ से बोल दे कि भाई हम लोग नहीं जाएंगे क्योंकि Canada का ये रवैया रहा है India के लिए। तो आगे जो भी होगा आपको अपडेट दे देंगे। और ये जो स्टोरी है ये इतने जल्दी खत्म होने वाला नहीं है, जब तक ट्रूडो रहेगा तब तक कुछ ना कुछ वो उंगली करता ही रहेगा और हर बार कुछ ना कुछ वो करेगा और हम लोग के सामने आ जाएगा। ऑन द अदर साइड अगर आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस और देखने हैं, मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरा YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P L में जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। चैनल में बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ है डिफरेंट टॉपिक में, आपको जो वीडियो अच्छा लगता है आप वो जाके देख सकते हैं। ऑन द अदर साइड आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ भी शेयर कीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है, आपको क्या पसंद है, आपका क्या टेस्ट है, आपको क्या देखना अच्छा लगता है, जब आप बैठते हैं टीवी में आप क्या देखना चाहते हैं या फिर आपके फ़ोन में आप क्या देखना चाहते हैं, ये जो टेस्ट है आपका ये उन तक जाता है, उनको पता चलता है। हो सकता है कि उनको भी ये अच्छा लगने लगा। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे जो क्रिएटर है हम लोग का रोजी रोटी भी चलता रहता है। जब भी आप चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं at that point of time मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा जो बेल आइकन है उसमें क्लिक कर दीजिएगा। वीडियोस डिफरेंट टाइम में आता है, जब भी आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा और वो वीडियो देख पाएंगे। और ये वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।